Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक व्यक्ति था जिसने इस बात को देखा कि गाड़ी के रास्ते में कुछ चींटियों ने अपना टीला बना दिया है और उसने एहसास किया कि किसी टाइम कोई ऐसी गाड़ी आ जाएगी जो एग्जैक्टली उस टीले के ऊपर से उसका पहिया चला जाएगा और वो चींटियाँ मर जाएगी। और वो ऐसा व्यक्ति था जिसको उन चींटियों के लिए चिंता थी, है ना। हमारे यहाँ भी एक गाड़ी धोने वाला व्यक्ति आता था, वो कहता था कि पानी में चींटियाँ बह जाएगी तो ये अच्छी बात नहीं है। तो वो थोड़ा सा जब चींटियाँ थी तो गाड़ी धोने में हिचकिचाहट थी उसकी। तो लोग होते हैं इस प्रकार की सोच के। तो इस व्यक्ति को बहुत उन चींटियों की चिंता थी कि ये मर जाएगी और मैं कैसे इनको यहाँ से हटाऊं, है ना। अगर वो टीले को हाथ से हटाएगा तो वो टीला टूट जाएगा, वो तितर बितर हो जाएगी। तो किसी तरह वो आने वाला खतरा उनको बताना चाहता था। ना उन चींटियों से वो बात कर सकता था, ना वो अपने गाड़ी का हॉर्न बजाकर उनको रास्ते से जिस मार्ग में वो बनाना शुरू कर दिया था हटा सकता था। उनको लिखकर कोई चेतावनी नहीं दे सकता था कि इसको पढ़ लो एटलीस्ट, है ना। उसने सोचा होगा काश मैं चिल्ला सकता और इनको समझा देता कि आने वाला खतरा है, सब खत्म हो जाओगे, है ना। लेकिन चिल्लाता भी तो किस भाषा में चिल्लाता, है ना, क्योंकि वो चींटियों की भाषा नहीं जानता, है ना। लेकिन एक ही विचार आता है कि काश वो खुद एक चींटी बनकर उनके बीच में चला जाता और उनको बताता उनकी ही भाषा में, उनके साथ रह कर के खतरा भयानक है, सब खत्म हो जाओगे अगर सही टाइम पर यहां से नहीं निकले तो। और अगर ऐसा होता तो कितनी अद्भुत बात थी। परमेश्वर जिसने हमारी सृष्टि की वो एक महान परमेश्वर है, सच्चा है, सर्वशक्तिमान है और Bible कहती है वो स्वर्गों के स्वर्ग में भी नहीं समा सकता, वो अति पवित्र है, पवित्रता की परिभाषा है Prabhu Yishu मसीह। और इतने तेजोमय रोशनी में रहता है कि हम इस शरीर में उस रोशनी में प्रवेश भी नहीं कर पाएँगे, ना उसके तेजोमय चेहरे को देख पाएँगे। एक परमेश्वर का दास था प्रेरित पौलुस, जो पहले विरोधी था Prabhu Yishu का, उसके लोगों को मारता पीटता था, हत्या भी करता था। Prabhu Yishu ने उसको एक दर्शन दिया, है ना, जब Prabhu Yishu स्वर्ग में था उसके क्रूस की मृत्यु के बाद एक दर्शन दिया और पौलुस अंधा हो गया तीन दिन तक। फिर किसी और दास ने आके उसके लिए प्रार्थना की और वो ठीक हुआ। तो ऐसे तेजोमय रोशनी में, भयंकर ज्योति में परमेश्वर वास करता है। अपने वचन की सामर्थ्य से उसने सारी चीजों को बनाया, है ना। आदम को जरूर अपने हाथों से उसको बनाया और उसके अंदर अपनी सांस डालकर उसको एक जीवित प्राणी घोषित किया। लेकिन ना केवल उसने बाकी चीजें अपने वचन की सामर्थ्य से बनाई, लेकिन वो चीजें उस वचन की सामर्थ्य से बनी भी रहती हैं। जो तारे और ग्रह अपने अपने मार्ग में रहते हैं वो उसके वचन की सामर्थ्य से रहते हैं। जो परमाणु और अणु, एटम्स और मॉलिक्यूल्स अपने ऑर्बिट्स में रहते हैं, वो भी उसके वचन की सामर्थ्य है। इतना महान और सर्वशक्तिमान परमेश्वर है जिसने हमारी सृष्टि की, है ना। और ना केवल ये परमेश्वर महान और सर्वशक्तिमान है, वो पवित्र है और वो एक सच्चा न्यायी है और वो कभी नहीं चाहता है कि उसकी सृष्टि उसके न्याय के अधीन आए, अर्थात जो दंड पापों का है उसकी कतई इच्छा नहीं है कि उसकी सृष्टि उस दंड के अधीन आए। वो नहीं चाहता कि मनुष्य पाप में मरकर नरक के दंड में चला जाए, क्योंकि पापों की मजदूरी मृत्यु है, है ना। ये नियुक्त है मनुष्य का एक बार मरना और उसके बाद उसका न्याय का होना। तो इसलिए मनुष्य को उनकी भाषा में समझाने के लिए, मनुष्य को आने वाले खतरे के बारे में बत-, बताने के लिए परमेश्वर स्वयं मनुष्य बनकर इस धरती पर आया। कुंवारी के जरिए उसने जन्म लिया।
और तीस साल की उम्र पर उसने अपना प्रचार शुरू किया इन्हीं शब्दों से, मन फिराओ, पश्चाताप करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य निकट है। है ना? पहले सकारात्मक बात बताई, परमेश्वर का राज्य निकट है, इसलिए मन फिराओ। और फिर लूका तेरह में कहता है, अगर तुम मन नहीं फिराओगे तो तुम सब के सब वैसे ही नाश होंगे। जैसे कोई भी पापी नाश होता है, वैसे ही नाश होंगे। तो इसलिए Prabhu Yishu ने इस प्रकार से हमारे बीच में डेरा किया साढ़े तैंतीस वर्ष तक, ताकि वो चेतावनी मनुष्य जाति को बता दे। देखिए, जब Prabhu Yishu जगत में आया, उसके जीवन की कई बातें हम उसके वचन में लिखी हुई पाते हैं। एक स्थान में Prabhu Yishu ने कहा, मैं जीवन की रोटी हूँ, यानी मैं जीवन दाता हूँ। लेकिन जिसने अपने आप को जीवन की रोटी कहा, उसने अपनी सेवा भूखे रहकर शुरू की। चालीस दिन तक वो उपवास में भूखा रहा, कुछ नहीं खाया, है ना? वास्तव में वो उपवास था। फिर Prabhu Yishu ने कहा, जो कोई प्यासा हो मेरे पास आए, मैं उसको जीवन का जल दूँगा, है ना? लेकिन क्रूस के ऊपर Prabhu Yishu ने कहा, मैं प्यासा हूँ, है ना? जो स्वयं सबको जीवन का जल देता है, वो खुद मेरे और आपके खातिर उस कलवरी के क्रूस पर प्यासा हो गया, क्योंकि यह भविष्यवाणी थी, एक चिन्ह था कि वो कहेगा, मैं प्यासा हूँ। मनुष्य की तरह उसने भूख को सहा, लेकिन जो भूखे थे उन हजारों को उसने खिलाया। एक बार पाँच हजार की भीड़ को, एक बार चार हजार की भीड़ को उसने कुछ रोटी और मछली पर ऐसी आशीष दी कि सबको पूरा पड़ा। बारह टोकरी एक बार भरी रह गई सबके खाने के बाद, और दूसरे समय में सात भरे टोकरे रह गए, बच गया खाना इतना। हम देखते हैं कि वो बहुत चलता था एक स्थान से दूसरे स्थान, मनुष्य के रूप में आया था, वो थक गया। एक बार वो एक कुएँ के दीवार पर बैठ जाता है। लिखा है वो थक गया था। लेकिन जो थक गया, वो हम सबको विश्राम देता है। Prabhu Yishu ने कहा मती ग्यारह अट्ठाईस में, हे बोझ से दबे और परिश्रम करने वाले लोग, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, मेरा जुआ भारी नहीं है। तुम अपनी आत्मा में विश्राम पाओगे, है ना? और तुम मुझसे सीखो क्योंकि मैं नम्र और दीन हूँ। वो मुझे और आपको आत्मा में विश्राम देता है। जब जीवन से पाप दूर हो जाता है तो अपने आप परमेश्वर की अद्भुत शांति हमारे मन में समा जाती है। रोमी सल्तनत उस समय थी और हम देखते हैं फिर भी वास्तव में वो राजा था। रहा वो दास की तरह, दास की तरह उसने सेवा की, लेकिन फिर भी वो राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु था। जब उसका जन्म हुआ तो पूरब से बुद्धिमान लोग, बड़े लोग ढूंढते हुए आए, कहाँ है वो राजा यहूदियों का जो जन्मा है, और उसको ढूंढकर उसके सामने दंडवत किया, उसकी आराधना की, उसके लिए महँगी महँगी भेंट लाए, सोना तक लाए। उसके जीवन में यहूदियों ने कई, कम से कम दो बार कोशिश की कि उसको राजा बना दे, लेकिन वो नहीं बना, क्योंकि इस समय वो दास का रूप धारण करके आया था। एक दिन आएगा, वो दिन दूर नहीं है, जब वो प्रकट होगा राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु की तरह। दुनिया ने उसको मुकुट दिया, लेकिन वो कांटों का मुकुट था। कलवरी के क्रूस पर देखते हैं वो भयानक कांटों का मुकुट जो उसके सिर में भोग दिया गया, लेकिन वो चिन्ह है, एक निशानी है दिखाने के लिए कि उसने हमारे पाप और श्राप को अपने सिर पर उठा लिया, बलि का मेमना बन गया, वध हो गया। कुछ दुष्ट धर्मगुरुओं ने उसको कहा कि ये तो शैतान है, शैतान की ताकत से दुष्ट आत्माएँ निकालता है, है ना। लेकिन सच बात है कि वो परमेश्वर स्वयं है, परमेश्वर का पुत्र है, और अपने वचन की सामर्थ्य से उसने दुष्ट आत्माओं को निकाला। आज भी Yishu मसीह के नाम में दुष्ट आत्माएँ थरथराती और कांपती है और घबराती है और चली जाती है।
उसने स्वयं पिता से प्रार्थना की उन दिनों में, लेकिन वो खुद प्रार्थना का सुनने वाला और प्रार्थना का उत्तर देने वाला परमेश्वर है। वो उसके मित्र लाजर की मृत्यु के समय जब वो मर गया था, वो रोया, लेकिन आज वो मेरे और आपके आंसुओं को पहुँचता है, हमारी चिंता करता है। उसके अपने एक शिष्य ने उसको तीस चांदी के सिक्के में बेच दिया, लेकिन Prabhu Yishu मसीह अब लाखों लाखों गुलामों को खरीद लेता है अपने लिए, जो पाप और शैतान के गुलाम हैं, अपने पवित्र लहू की कीमत से उनको खरीद कर अपना बना देता है और वो अपनी इच्छा से उसको स्वामी मानकर अपना जीवन उसको देते हैं। एक मेमने की तरह जो वध होता है वो ले लिया गया और उसको क्रूस पर टांग दिया, है ना। लेकिन वास्तव में वो स्वयं चरवाहा है, अच्छा चरवाहा है, जो अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण देता है, है ना। पूरे जगत के लिए उसने अपना बलिदान दिया, है ना। वो मर गया और अपना जीवन हमारे लिए दिया, लेकिन जी उठकर वो मृत्यु का मृत्यु बन गया, यानी मृत्यु की सामर्थ्य को उसने नाश किया, उसके डंक को तोड़ दिया, है ना। आज वो जीवित है, मृत्यु में से जी उठा। जीवित परमेश्वर से हम प्रार्थना करते हैं, जो हमारी आ, अपने लोगों पर अपनी दृष्टि बनाए रखता है और उनकी प्रार्थनाओं के लिए अपने कान खुले रखता है, अपने सामर्थी हाथ से उनकी मदद करता है, उनके लिए सोचता है, चिंता करता है, उनके लिए उसकी योजना है, है ना। ऐसे परमेश्वर की हम आराधना करते हैं, सेवा करते हैं, जो अपना सब कुछ वैभव छोड़कर इस धरती पर आ गया ताकि मैं और आप सच को जान सके कि उद्धार का मार्ग क्या है, बचने का रास्ता क्या है, आने वाले प्रकोप से मैं और आप कैसे बच सकते हैं, है ना। वो व्यक्ति तो सिर्फ सोच सकता था काश मैं चींटी बन जाता, लेकिन परमेश्वर स्वयं मनुष्य बनकर आया हमारे बीच में, ताकि हम उसकी चेतावनी को समझ सके, उसके प्रेम को जान सके। प्रेम के खातिर अपना प्राण क्रूस पर दिया। काश आप उसके प्रेम को समझ सके और उससे प्रार्थना करके उसको अपने हृदय में बुला सके। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।